एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे channel P K Mantra English classes पर। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त Prabhat Kumar Singh, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं, जैसा कि आप देख सकते हैं, answer key unit 12 का। ये unit 12 है Oxford sorry Gulmohar reader part 7 का, और इसके इस चैप्टर का नाम है, इस स्टोरी का नाम है the play. ये आपके नए वाले में Ninth Edition में है, पहले वाले में या कई अन्य बुक में इसका नाम a midsummer night's dream भी है, और इसके ऑथर लेखक जो है वो प्लेरिट जो है वो William Shakespeare है। एक्चुअली ये एक प्ले नाम भी है और सचमुच में ये प्ले है भी। प्ले मीन्स खेल नहीं, प्ले मीन्स ड्रामा कह लीजिए, नाटक कह लीजिए। तो इसके प्लेरिट जो है William Shakespeare है। इस वीडियो में आ, जो है वो मैं आपको क्वेश्चन आंसर, सारे आंसर्स होंगे, और जो क्वेश्चन आंसर्स होंगे उनको मैं हिंदी में एक्सप्लेन भी करूंगा। ये लास्ट चैप्टर है इस Gulmohar रीडर Part 7 का, और इसके सारे चैप्टर, सारे स्टोरीज़ को मैंने एक्सप्लेन किया है लाइन बाय लाइन हिंदी में, उसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने सारे पोएम को एक्सप्लेन किया है, उसके समरीज़ को एक्सप्लेन किया है, तो वो ये सारे आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे Gulmohar 7 नाम से, और दूसरा होगा Gulmohar 7 answers के नाम से, उसमें सारे पोएम, सारे स्टोरीज़, ये प्ले, सबके आंसर्स भी आपको जो है सो उसमें मिल जाएंगे। अभी तो ये, और ख़ास करके ये तो प्ले है, इसका, इस प्ले का जो है वो आप ऊपर में लिंक आपको मिल जाएगा, जिसमें कि आपको जो है वो प्ले का लाइन बाय लाइन explanation है हिंदी में। चलिए तो अब शुरू करते हैं हम लोग। और शुरू में जो है वो अंडरस्टैंडिंग द टेक्स्ट है, जिसमें कि है complete this table about the play the man were rehearsing. तो ये तो केवल आंसर से, इसमें एक्सप्लेन करने वाली बात नहीं हो, जो फिल इन द ब्लैंक्स करके आपके बुक में है उसमें आप भर लेंगे। 1 तो बना हुआ है, 2 का ए है और बी है, बी का भी 1 और 2 है। फिर इसी प्रकार से आपको 3 का ए है और बी है, बी में 1 भी है और 2 भी है। फिर आगे बढ़ेंगे नंबर 4 पर, और नंबर 4 में इसी प्रकार से आपको ए और बी 2 है। ठीक है, अब हम लोग चलेंगे बी की ओर, जिसमें कि है आंसर दीज क्वेश्चंस, है ना। तो आंसर दीज क्वेश्चंस में जो है पहला क्वेश्चन है, इसको हिंदी में एक्सप्लेन करेंगे। Where did the actor meet for the rehearsal, कि जो एक्टर्स हैं वो कहाँ पर मिलते हैं रिहर्सल के लिए। रिहर्सल आप समझते होंगे, कोई भी ड्रामा होता है, कोई भी प्ले नाटक होता है, तो उसको पहले से उसकी प्रैक्टिस करते हैं, तो वो रिहर्सल होता है। वैसे बहुत सारे लोग उसको थोड़ा अजीब उच्चारण करते हैं, रिहर्सल या कुछ, लेकिन ये रिहर्सल होता है। Why did they think it was a convenient place, क्यों उनको लगता है कि ये कन्वीनियंट प्लेस था, तो मतलब जहाँ वो कर रहे हैं। तो आंसर है the actors में मेट इनसाइड द वुड, ये वुड, वुड मीन्स याद रखेंगे, वुड मीन्स लकड़ी नहीं बल्कि जंगल में। एक्टर्स कहाँ मिलते हैं? तो जंगल में, वन में मिलते हैं। छोटे जंगल को वुड कहते हैं, है ना। वुड, वुड मीन्स लकड़ी भी होता है वैसे। They thought it was a convenient place, उनको लगा कि एक ये कन्वीनियंट प्लेस है बिकॉज द ग्रीन प्लॉट, यानी वो जो जंगल है, जो वन है, तो ग्रीन प्लॉट होंगे तो वो अच्छे ही होंगे, तो वो, वो उनके स्टेज का काम करेगा। The hawthorn brake could be serve, जो वो पेड़ था, could serve as their green room, वो उनके ग्रीन रूम की तरह काम करेगा। And they could rehearse there as they would have to act in front of the duke, और वो उनको लगा कि वहाँ वो रिहर्स कर सकते हैं क्योंकि उनको ड्यूक, ड्यूक मीन्स एक तरह का कहिए राजा, किंग, तो उसके सामने उनको प्ले करना है, तो अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कर ले, अच्छे से इसको रिहर्स कर ले। क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू में कहता है strange Pyramus than ever played here, है ना। तो कहने का मतलब है who was Puck referring to, Puck किसके बारे में बता रहा था। What mistake did the actor make, क्या मिस्टेक जो है एक्टर ने किया था। तो Puck was referring to Bottom, Bottom के बारे में बता रहा था। हु वाज प्लेइंग पिरामस, जो पिरामस का प्ले कर रहा था, मतलब उसका रोल कर रहा था। Bottom mixed up the words और orders and odious while saying his lines, अपना लाइन बोलते समय वो इसको मिक्स कर दिया था। बढ़ेंगे आगे क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री में है I see their knavery, this is to make an ass of me, to fright me if they could, but I will not stir from this place. Stir means होता है हिलना। डू व्हाट दे कम, चाहे वो जो कुछ भी करे। तो इस लाइन को पढ़ के बताना है कि हु इज़ द स्पीकर, ये लाइन किसने कहा, और इसी में कहना है कि why did he think the others were making an ass of him, क्या बाकी लोग उसे गधा क्यों बना रहे थे। तो the speaker is Bottom, speaker Bottom है। Puck changed his head into the head of an ass, वो जो है पक जो है उसके हेड को जो है वो चेंज करके एक एस का, गधे का सिर लगा दिया था। When he re entered according to his cue, अपने उसके हिसाब से, the others were scared to see him with an ass head. सीधी सी बात है, गधे का सिर लग जाएगा तो वो तो थोड़ा सा डर लगेगा या रहना भी, और वो चल दिए। They came back one by one to tell him that he was changed, है ना, कि भाई वो जो है दे केम बैक एक एक करके आए कि भाई वो चेंज हो गया। But Bottom did believe or understand them, did not believe or understand them, वो नहीं लगा कि नहीं ऐसे ही बता रहे। He thought they were trying to make a fool of him, कि वो उसे मूर्ख बना रहे थे। देखिए ये कॉमन सी बात है, मान लीजिए कोई व्यक्ति हो, है ना, हम आप हो और आपका कोई ऐसा चेंज हो जाए रूप अचानक, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं, तो लगेगा ना कि अरे ये बेवकूफ़ बना रहे हैं मुझे, ऐसा थोड़ी होगा कि मेरा सिर गधे का सिर कहाँ से आ जाएगा, है ना। तो ये नेचुरल सी बात है।
आगे है B, was the speaker frightened? Yes, the speaker was rather frightened, कि हाँ स्पीकर जो है वो फ्राइटेंड था, because he could not understand, क्योंकि वो नहीं समझ सकता था what was happening, कि क्या हो रहा था, why the others were behaving so strangely and running away from him. उसको समझ में नहीं आ रहा था कि भाई क्यों जो है ये बाकी लोग जो है वो ऐसा अलग व्यवहार कर रहे थे, क्यों वो उससे रनिंग अवे, उससे दूर भाग रहे थे। फिर है what did the speaker decide to do, why, speaker ने क्या करने का निश्चय किया और क्यों। तो Bottom the speaker decided not to move from the place. Bottom जो स्पीकर था उसने डिसाइड किया कि उस प्लेस से वो नहीं जाएगा, no matter how oddly the others behaved, चाहे दूसरे कितने भी ऑडली बिहेव क्यों ना करे। He decided to walk up and down, वो इधर उधर चलने का डिसाइड किया। अप एंड डाउन मीन्स ऊपर नहीं नीचे नहीं होता है, बल्कि इधर उधर होता है। Right there and sing so that the others could hear him, ताकि जो है दूसरे उसको सुन सके, है ना। And know that he was not frightened, और लगे कि भाई वो डरा हुआ नहीं है, फ्राइटेंड नहीं है। इसी प्रकार से नंबर फोर है Puck affected Bottom both directly and indirectly. Puck ने जो है वो डायरेक्ट कहिए या इनडायरेक्ट जो है बॉटम को अफेक्ट किया था, उस पर प्रभाव प्रभावित किया था। कैसे, how did he do that, कैसे उसने किया, आपको पैराज थर्टी फाइव से फोर्टी थ्री के बीच में बताना है। पक चेंज्ड बॉटम सेट, पहला तो उसने जो है बॉटम के हेड को चेंज कर दिया, दैट ऑफ एन एस, एक गधे के रूप में गधे का सिर बना दिया। That was how he affected him directly, ये तो हो गया directly. The other actors were scared of Bottom, और दूसरे जो एक्टर थे वो बॉटम से डरे हुए थे, रैन अवे और दूर भागते थे। Puck also dropped the juice of a magical flowers on Titania's eyelids, उसकी आंखों में एक टाइटेनिया के डाल दिया था एक जादुई liquid. While she was sleeping, जब वो सो रही थी। बिकॉज ऑफ दिस, और इसकी वजह से, इस लिक्विड की वजह से, when टाइटेनिया वोक अप, जब वो उठी, एंड सॉ बॉटम, और उसने बॉटम को देखा, she immediately fell in love with him, तो वो अचानक से उसको उससे प्रेम हो गया। She insisted on keeping him with her, और वो जो है उसको जोर डालने लगी, भैया तुम अपने साथ मुझे रखो। That was how Puck affected Bottom indirectly, और इस प्रकार से ये इनडायरेक्टली भी उसको अफेक्ट किया था। तो डायरेक्टली तो गधे का सिर और इनडायरेक्टली। फिर इसी प्रकार से ये फाइव के लाइन्स है जो कि आपके बुक में दिया हुआ है, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन ए है, who was speaking to whom और व्हेन, कौन किससे बात कर रहा था और कब। तो Bottom was speaking to Titania, Bottom जो है टाइटेनिया से बात कर रहा था। He said that when Titania woke up, जब टाइटेनिया उठा, सॉ हिम, उसे देखा, and told him that she had fallen in love with him, तो उसने वो जब टाइटेनिया जगी तो देखा उसे और इस प्रकार से उससे उसको प्रेम हो गया, क्योंकि आंखों में उसने ऐसा मैजिकल वो डाल दिया था, लिक्विड डाल दिया था।
अब अगर you should have little reason for what, तो कह रहा है what was the, uh, what has the listener just said, listener ने क्या कहा था। द लिसनर टाइटेनिया, है ना, स्पीकर बॉटम था और लिसनर टाइटेनिया थी, had said that she had fallen in love with Bottom, वो बोली थी कि बॉटम से उसको प्रेम हो गया। एंड इन रिप्लाई, और जवाब में he said that she should have little reason to falling in love, कि भाई कोई तो रीजन होगा विद हिम कि उससे जो प्रेम हो गया तो आखिर कोई रीजन तो होगा। तो स्पीकर सी में अब कहता है कि what did the speaker mean by reason and love hardly keep company, तो कहने का मतलब Bottom mean that love rarely follows reason और लॉजिक, प्रेम तो यूं ही हो जाता है, उसके लिए किसी रीजन की आवश्यकता नहीं है। सिक्स का इसी प्रकार से जो है सो आपको है कि be kind and courteous to this gentleman, which gentleman does the this refer to, है ना, किस जेंटलमैन की बात हो रही है। How should Titania's fairies be kind and courteous to him, कैसे उसके फेरीज जो है उसको काइंड और कर्टियस उसके प्रति होंगे। आंसर थोड़ा बड़ा है बट ये ज़रूरी है। तो कहता है दिस रेफर्स टू बॉटम, ये जो है बॉटम को रेफर कर रहा है। Titania and Bottom, Titania told Bottom, Titania ने बॉटम से कहा that her fairies would attend on him, कि उसकी फेरी उसे अटेंड करेंगी, bring him jewels from the depth of the sea, उसके लिए ज्वेल्स लाएंगे समुद्र की गहराइयों से, एंड सिंग टू हिम, और उसके लिए गाएंगी, वाइल ही स्लेप्ट और प्रेस्ड फ्लावर्स, है ना, ऑन प्रेस्ड फ्लावर्स, वो जो फूलों के बिस्तर पर जब सोएगी। शी आस्क्ड हर फेरीज, यही ने उसने अपने फेरीज से कहा to be kind and polite to him, कि वो पोलाइट रहे। She told them to hop, hop means फुदकना होता है, डांस एंड अम्यूज यानी मनोरंजन करना, हिम एज ही वॉक्ड, जब वो वॉक करे तो। Feed him different fruits like apricots, थोड़े अलग अलग एप्रिकोट जैसे आलू बुखारा, है ना, dewberries, purple grapes, green figs and mulberries, ये सब जो है। And to bow to him, bow means झुकना, वैसे धनुष भी होता है बी ओ डब्ल्यू, है ना। Then she asked them to lead him to her bower, फिर कि वो अपने बावर में, बावर एक एन ओपन प्लेस होता है जंगल में, उसको कहते हैं। अगला है आपको अप्रिसिएटिंग द टेक्स्ट, जिसमें कि आपको दिए हुए हैं कि इसमें से कौन-कौन से हो सकते हैं, तो ए और सी आंसर में आपको हो जाएंगे। फिर है आपका अप्रिसिएटिंग द टेक्स्ट का दूसरा नंबर है, वो कहता है आई कैन, है ना, ग्लीक अपॉन ओकेजन्स। तो ये जो है, ये लाइन जो है, who says this and who when, कौन कहता है और कब कहता है। Do you agree with the speaker, क्या आप स्पीकर के साथ अग्री हो। Which other jokes does the speaker make, और क्या जोक बनाते हैं। How do these jokes make use of word play, कैसे जो है ये वर्ड प्ले में बन जाता है। Use the different meaning of the same word, इसके लिए करना क्या है, तो डिफरेंट मीनिंग uh, का यूज़ करना है सेम वर्ड के लिए।
Bottom said this after making a joke about love and reason. ये बॉटम जो है वो आ, ये कहता है जोक करने के बाद and reason being separate from each other, और सबके ना अलग अलग रीजन वो बताता है, and the need to bring them together, और उसको कैसे साथ लाने की आवश्यकता है मीनिंग को। तो Bottom made some other jokes in this scene as well, कुछ और भी जोक किए। When he was introduced to Titania's attendant, जब टाइटेनिया के अटेंडेंट जो उसके साथ आए थे तो he joked about their names, वो उनके नाम के बारे में जोक किया। Those jokes made use a word play, और ये वर्ड प्ले बन गया। कैसे? तो Bottom use different meaning of the same word to make the jokes. For example, है ना, सेम वर्ड का यूज किया एग्जाम्पल के तौर पे। He said that he would want to know the cobweb more closely, है ना, वो कॉबवेब को ज़्यादा बढ़िया से समझेगा if he cut his finger, जब उसकी उंगली कट जाएगी, है ना। तो he was referring to the popular belief that cobwebs जो होते हैं when applied to a cut और वुंड, जब वो कट पे या वुंड मतलब घाव पे लगा जाए, help to stop the bleeding. अब वो तो नाम भी था उधर उस व्यक्ति का। फिर है Peaseblossom's name sounds like the flower of pea tree, जैसे पी जो आ, आ, क्या कहते हैं उसको, मटर जो होते हैं, तो उसके आ, पे, पेड़ की तरह से लगता तो ऐसे कि पीज ब्लॉसम तो लगेगा कि जैसे पीज का फ्लावर हो। So Bottom used his compliments to Peaseblossom's parents, उसके पेरेंट्स का नाम लेकर के जो है उसमें कहने लगा कैसे, तो whom he called Master Peascod, the यानी कि the father of pea, and Mistress Squash यानी the mother of plant. To mustard seed, इसी प्रकार नाम मस्टर्ड सीड था। He said that he had cried because of the former's family members की वो उसके फैमिली मेम्बर्स के वजह से। कैसे, तो जैसे मस्टर्ड का वो आंखों में लगता है वैसे ही। Here too he used a double meaning. He meant that he had cried in sympathy for the mustard seeds that were used in cooking and also that he had cried because of the sharpness of mustard. Sharpness मतलब वही वो इसके जो जैसे आप आंखों में लगेगा जब वो सब्जी वगैरह में बनाने के लिए डालते हैं, तो इसलिए ये डबल मीनिंग इसमें इस्तेमाल कर रहा है। फिर है आपका read para 47 aloud. Para 47 को जोर से पढ़िए। How and why has the writer made Titania's speech particularly musical, कैसे उसके आ, उसको म्यूजिकल बनाते हैं। तो the writer has made Titania's speech particularly musical by making the lines of her speech rhyme do not desire to go whither thou wilt. तो ये इन सब के द्वारा है म्यूजिकल बनाया गया नोट। अब ये कहेंगे कि म्यूजिकल इससे कैसे पता चलता है सर, देखिए म्यूजिक में हर वर्ड को वो सेट किया जाता है, सारे गम प ध नि सा पे, तो कहने का मतलब कि ये इसी प्रकार इंग्लिश के ये वर्ड्स को उसी प्रकार पे सेट किया गया होगा।
The character and incidents in the text are of three types. वो तीन प्रकार के हैं, the real, fictional and magical, तीन प्रकार के हैं। Can you explain this statement? क्या आप इस स्टेटमेंट को कह सकते हैं? Who are the people and what are the incidents of each type? कौन है ये लोग और क्या है ये इंसिडेंट? तो the real people in the text are Bottom and the other actor, जो एक्टर्स हैं वो। They gather to rehearse a play, वो एक प्ले को, नाटक का रिहर्सल करने के लिए आते हैं। And practice their performances till Puck did some mischief, जब तक कि पक ने कुछ मिसचीफ नहीं किया था, कुछ बदमाशियाँ नहीं की थी। The fictional people in this text are Pyramus and Thisbe, जिसका रोल ये लोग करने वाले थे। The actors were going to stage a play called Pyramus and Thisbe and they had to pretend, और उनको बहाना करना था, to be these characters and enact the fictional events in the play. और इस तरह से इस नाटक में कुछ फिक्शनल इवेंट्स करने थे, such as Pyramus drawing a sword to kill himself, जैसे कि वो तलवार निकाल के खुद को जो है वो मारने जा रहा हो, और Pyramus and Thisbe talking through a chink of a wall, या फिर दीवार के एक तरफ से दूसरे तरफ जो है हल्का सा छेद से बात करें। Finally the magical people in this magical people भी इसमें आ जाते हैं इस टेक्स्ट में, आर पक, टाइटेनिया है ना, क्यों तो टाइटेनियाज फेरी अटेंडेंट, फेरी उसकी पड़ी वाले थे, एंड किंग ओवेरन, ये सब। The magical incidents are the Puck's magic tricks है ना, जो कि चेंजिंग बॉटम सेड की उसको जो गधे में बदल देता है, and putting the juice on of a magical flower on Titania's eyelid, और उसकी आंख में जो है टाइटेनिया के आंख में जो फ्लूइड जो लिक्विड डाल दिया था वो। तो ये तीनों प्रकार के इस टेक्स्ट में है। इसके बाद आपका ग्रामर एंड यूसेज है, तो इन सब के आंसर जो है वो मैंने दे दिए हैं। उन सबको आप वीडियो को पॉज करके एक स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं, आपके यूज़ में आएंगे। फिर इसका यहाँ सेवन से लेकर के और इसका ये फाइव तक है। फिर बढ़ेंगे आगे और आगे वर्ड्स इन यूज़ है, ये सारे आंसर्स आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। ये यहाँ तक हो गया। फिर चलिए अब बी पर आते हैं। बी आपको जो है वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, यहाँ तक है। फिर इसके बाद हम लोग सी को देख लेते हैं। सी में भी जो है वो आपको पूरा यहाँ से सिक्स तक है। और इसके बाद है राइटिंग। राइटिंग में जो है वो सिंपल आंसर है। राइटिंग को आपको खुद से वैसे करना चाहिए, बट जल्दी में हो तो आप इसको कर सकते हैं। और भी हम लोग आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा और है नीचे, और ये यहाँ पर इस प्रकार से समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने आपको ये हेल्पफुल रहा होगा। कैसा रहा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो मैं बता दूं आपको आ, कि हमारे चैनल पर आपको Gulmohar reader part six seven eight और इसके अलावा N C R T English के books seven eight class seven eight nine ten eleven और ट्वेल्व और साथ में बिहार बोर्ड इलेवन और ट्वेल्व के इंग्लिश सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन हमारे चैनल पर मिलता है। तो इसमें से किसी भी क्लासेस में आप पढ़ते या पढ़ाते हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।